प्राचीन काल के उतरार्ध में कोई भी कलपना नहीं कर सकता था कि अरब प्रायद्वीप के रिगिस्तानी परिद्रिशे से एक विशाल सभ्यता उभेगी लेकिन दूरगामी विजय के बाद खलीफाओं और सुल्तानों ने सम्रिध्धी और तबाही के युगों के माध्यम से विशाल सामराज्यों पर शासन किया यहाँ 1000 साल का इसलामी इतिहास है जो अपने मध्यपूर्वी हाटलैन पर केंड़िध है छेवी शताबदी में अरब प्रायदवीप महान सामराज्यों का पिछवाड़े था पूर्व में फार्सी सासैनियन सामराज्य और पश्चिम में ईसाई बीजानतिन सामराज्य प्रायद्वीप के अरब निवासी एक जातिय और सांस्कृतिक समू थे जिन में मुख्य रूप से ठानाब दोश जनजातियां शामिल थी उनमें से अधिकांश बहुदेववादी थे जो कई देवताओं की पूजा करते थे यह सब बदलने वाला था